Good evening my dear students, स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। बच्चों, आज की क्लास में हम पर्यायवाची के बारे में पढ़ेंगे। हिंदी भाषा के अंतर्गत पर्यायवाची आते रहते हैं, तो मैं कुछ महत्वपूर्ण पर्यायवाची शब्दों के बारे में बात करूंगा और उनके पर्यायवाची बताऊंगा। माने मैं कुछ शब्द बताऊंगा फिर उनके पर्यायवाची बताऊंगा। तो आप क्या करो, इनको अच्छे से नोट डाउन करो और इनको रिवाइज करते रहना। अगर ऐसे मतलब इससे रिलेटेड, ये शब्द से रिलेटेड पर्यायवाची आए तो एग्जाम में आप छोड़ के ना आओ, आप उनको करके ही आओ, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। क्या है टॉपिक बेटा? आज है पर्यायवाची, ठीक है। पर्यायवाची में कुछ शब्द बता रहा हूं, उनके पर्यायवाची बता रहा हूं, देखते रहना बच्चों, ठीक है। पहला है मन। मन होता है ना कि सर मेरा मन नहीं कर रहा है इस काम को करने का, सर मन नहीं कर रहा है पढ़ने का। अपने भाई से बोलोगे भाई यार देखो मेरा मन नहीं कर रहा है ये काम करने का, ऐसे बोलते हैं ना मन। तो मन का पर्यायवाची क्या है बेटा? मानस। क्या है? मानस, अंतःकरण, चित्त, ठीक है, दिल और हृदय। फिर से देख लो, मन का पर्यायवाची क्या है? मानस, अंतःकरण, चित्त, दिल और हृदय, ठीक है। याद रहेगा ना, मेरे साथ बोलते रहना। फिर से बोलो, मन का क्या है? मानस, बोलो मानस, अंतःकरण, उसके बाद चित्त, फिर दिल और हृदय, ठीक है। ये हो गए मन के पर्यायवाची। उसके बाद नेक्स्ट है पछतावा, कि यार ये काम मैंने गलत कर दिया, उसके बाद आप पछताते हो, पछतावा होता है आपको, ठीक है। तो पछतावा का क्या होगा पर्यायवाची? देखो पश्चाताप, बोलो मेरे साथ, क्या होगा बेटा? पश्चाताप, प्रायश्चित और ग्लानि। यार बहुत ग्लान महसूस हो रही है, बहुत माने ग्लान बोलोगे तो यार बहुत ग्लान महसूस हो रही है, भैया देखो ना बहुत ग्लान महसूस हो रही है, मैं ये काम कर दिया हूँ, तो कोई बात नहीं, पछतावा, ठीक है। मैं आप मुझसे बोले सर देखो ना मुझे ग्लान महसूस हो रही है, मुझे पछतावा हो रहा है, मुझे अपनी गलती के पर पछतावा हो रहा है। होता है ना, आप गलती कर देते हो फिर पछताते हो। हाँ, क्लास नहीं गए और अच्छा मैंने आप मैं क्लास पढ़ाया, आप क्लास नहीं किए, पूरा अच्छे से देखे नहीं, तो फिर आप पछता रहे हो, मुझे पछतावा हो रहा है कि मैं पूरा क्लास नहीं किया, होता है ना। तो इसका पर्यायवाची देख लेना, पश्चाताप, प्रायश्चित, ग्लानि, ठीक है बेटा, पश्चाताप, प्रायश्चित और ग्लानि। अगला है अहंकार। कहते हैं ना बेटा कि अहंकार मत करना, ठीक है। अहंकार जब ऐसे आ जाती है आपके मन में, अहम, मैं ही हूं सब कुछ, मैं सबसे बलशाली हूं, मैं सबसे बुद्धिमान हूं, ऐसे अहंकार कभी किसी चीज को लेकर नहीं करना। तो अहंकार, अहंकार का मतलब क्या होता है? यहाँ पर्यायवाची इनका है दंभ, ठीक है, गर्व, अभिमान, उसके बाद घमंड, मान, ठीक है। दंभ, गर्व, अभिमान, घमंड और मान, ये हो गए अहंकार के पर्यायवाची, ठीक है। बोलते रहना, बोलोगे तो माइंड में आपके आते रहेगा। हाँ, एक बार बोल भी देना, मैं जैसे बोल रहा हूँ दंभ, अहंकार, अभिमान, ठीक है, अहंकार का बोल रहा हूँ, दंभ, गर्व, अभिमान, मान, तो आप भी थोड़ा बोल लो एक बार, हम्म, बोलोगे तब भी थोड़ा सा माइंड में तो रहता ही है, ठीक है बेटा। अगला है आपका अंतरिक्ष। अंतरिक्ष में क्या है? अंतरिक्ष को बोलेंगे खगोल, नभमंडल, गगनमंडल और आकाश मंडल। समझ रहे हो? मंडल मंडल पूरा आ रहा है। नभमंडल, गगनमंडल, आकाश मंडल और बेटा खगोल, ये हैं आपके पर्यायवाची किसके? अंतरिक्ष के। हम्म, अंतरिक्ष यात्री है, नहीं कहते हैं कि वो अंतरिक्ष यात्री है, अंतरिक्ष में जाके आए हैं, हाँ, अंतरिक्ष यात्री, ठीक है बेटा। अंतरिक्ष, इनको भी देखना बेटा। अगर आप नवोदय विद्यालय की तैयारी करना चाहते हो, हम्म, तो नवोदय विद्यालय की तैयारी के लिए 2023 के लिए हमारे पास अर्जुन बैच है। हाँ, अर्जुन बैच में आप इनरोल करा सकते हो। देखो बेटा, हम चार साल से ज़्यादा हो गया हमें तैयारी कराते हुए, हमें मालूम है नवोदय विद्यालय में क्या आता है एंट्रेंस एग्जाम में, रग रग से वाकिफ है बेटा, समझ रहे हो। तो आप अगर हमारे साथ तैयारी करते हो तो समझ लो एक बार हाथ पकड़ लिया ना आपका, तो हाथ छूटेगा नहीं, सिलेक्शन एकदम समझ लो आपका सिलेक्शन पक्का से पक्का करेंगे, ठीक है। इतने अच्छे से पढ़ाया जाएगा आपको, कोर्स में इतना अच्छे से पढ़ाया जाएगा कि ताकि एग्जाम में आप जाओ तो कहें कि हाँ सर आसान आया था एग्जाम। हम्म, तो अगर आप 2023 की तैयारी करना चाहते हो नवोदय विद्यालय की, तो द्रोण स्कूल में, मतलब द्रोण स्कूल में क्या है बेटा, अर्जुन बैच है। अर्जुन बैच में 2023 के लिए आप इनरोल करा सकते हो। हम्म, इसके बाद अगर आप 2024 की तैयारी करना चाहते हो नवोदय विद्यालय के, तो 2023 के लिए अर्जुन है और 2024 के लिए बेटा हमारे पास है Navodaya alpha batch. Hmm, Navodaya alpha batch है, इसमें इनरोल करा लेना। और अगर आप sainik school की तैयारी करना चाहते हो तो सैनिक स्कूल के लिए 2024 के लिए हमारे पास है सैनिक अल्फा बैच, ठीक है बेटा। तो आप इनमें इनरोल कराओ, इनरोल कराने के बाद आप पढ़ोगे तब आपको मालूम चलेगा बेटा कि कैसे पढ़ाया जाता है, कितने ऑर्गेनाइज वे में कितने अच्छे से पढ़ाया जाएगा कि एग्जाम तक आप पूरे कॉन्फिडेंस से बोलोगे कि sir I can do it, I can do best in this exam. ठीक है ना, ऐसे बोलोगे, पूरा कॉन्फिडेंस से बोलोगे। हाँ, उसके बाद अगर बेटा कोर्स रिलेटेड कोई भी दिक्कत आती है कोर्स परचेज करने में या कोर्स के बारे में जानकारी में, तो आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप six two six zero three eight eight three six one पे कॉल कर लेना और इस पे कॉल करोगे तो आपको जो भी कोर्स रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होंगे आपको मालूम चल जाएंगे कि कोर्स में क्या है क्या नहीं है, अगर आपको मालूम नहीं है तो। हम्म, ठीक है।
इसके आगे है बेटा अंकुश। अंकुश, अंकुश मीन्स मैं आप पे अंकुश लगा दिया हूं कि आप ये काम मत करो। हम्म, अंकुश का मतलब क्या होता है? नियंत्रण, ठीक है। अंकुश, अंकुश का नियंत्रण, पाबंदी, आप पे पाबंदी लग गई है, हाँ, आप पे अंकुश लग गया है मीन्स आप पे पाबंदी लग गई है। पाबंदी लग जाएगा कि हाँ आपको ये काम नहीं करना, मीन्स आप पर नियंत्रण हो गया पूरा, आपको नहीं करना है, आपकी मर्जी नहीं चलेगी। अंकुश लगना मतलब आप पे पाबंदी लग गई है। हाँ, फिर क्या है? अंकुश का नियंत्रण, पाबंदी, उसके बाद रोक, आप पे रोक लग गया है, रोक लग गया, यहां नहीं जाना है, आप पे रोक लग गया है, आपको ये काम नहीं करना है। हाँ, सुनते हो गए आप सब ये सब वर्ड, वही है अंकुश का नियंत्रण, पाबंदी, रोक, अंकुशी, दबाव, दबाव है आप पर, ये काम नहीं करना है, हाँ दबाव है। उसके बाद गंजकुश। तो ये हो गए आपके अंकुश के पर्यायवाची, ठीक है बेटा, अंकुश के पर्यायवाची। उसके बाद अचल, हाँ अचल, अचल का मतलब क्या है? अडिग, डिगे ना हिले ना, कठोर बन के एकदम रहना, नहीं मेरा मन अचल है, मेरा मन इधर उधर नहीं जाएगा। जिस पे सोच लिया कि एग्जाम क्वालिफाई करना है तो करना है, पूरे पूरे दिल से पूरे मन से मैं मेहनत करूंगा। हाँ, तो अडिग है, अटल है, टलेगा नहीं, अटल टलेगा नहीं। हमारे प्रधानमंत्री जी थे ना अटल बिहारी वाजपेयी, ऐसे अटल जो टलेगा नहीं। हाँ, तो मेरा मन अडिग है, अचल है, अटल है, देख रहे हो, टले, टलेगा नहीं, एकदम फिक्स है, एकदम मैं निश्चित कर लिया हूं कि मैं नवोदय विद्यालय की तैयारी अच्छे से करूंगा, मेरा मन अटल है, मेरा वादा अटल है। हाँ, उसके बाद स्थिर, मेरा मन क्या है? स्थिर है। फिर बोलोगे दृढ़, दृढ़ संकल्प किया हूं मैं, एकदम कठोर संकल्प पूरा कि नहीं मुझे करना ही है। हाँ, उसके बाद है अविचल। तो ये हो गए बेटा आपके पर्यायवाची किसके? अचल के। अडिग, अटल, स्थिर, दृढ़, अविचल, ठीक है। फिर बेटा इसके आगे है अलंकार। अलंकार हिंदी सब, हिंदी में भी आएगा बेटा, हिंदी भाषा में आएगा अलंकार पढ़ाने के लिए, बड़ी क्लासेस में जाओगे तो आप पढ़ोगे। अलंकार, अलंकार मीन्स उसको समझ लो कि अलंकार का आगे मीनिंग देखो, आभूषण मतलब उसको उसके ऊपर ऐसे सुंदर, जैसे अगर भाषा में अलंकार आए तो भाषा को और सुंदर बनाना, हम्म, भाषा को और सुंदर बनाना। ऐसे ही आभूषण क्या होता है, स्त्री पहनती हैं, महिलाएं पहनती हैं क्या कि सुंदर दिखे, हम्म, वो सुंदर दिखे इसलिए पहनती हैं आभूषण, ठीक है। उसके बाद अलंकार को ही आभूषण बोलेंगे, फिर क्या बोलेंगे, भूषण बोलेंगे, विभूषण, गहना, कहते हैं ना गहना पहनी है, गहना पहनी है बोलते हैं ना, ये ये गहना बहुत महंगा है कहते हैं ना, तो गहना। उसके बाद जेवर, जेवर है ये, वो भी आभूषण है, ठीक है। ये हो गए आपके आभूषण के पर्यायवाची। याद रहेगा ना बेटा, याद रखना अच्छे से, हम्म, देखते रहो और इन्हें याद भी रखना। फिर आयु, आपकी आयु कितनी है, आपकी आयु कितनी है, तो आयु का क्या होगा बेटा? अवस्था। फिर उम्र, आपकी उम्र कितनी है, किस अवस्था में हो आप, वृद्धावस्था, ठीक है, बोलते हैं ना वृद्धावस्था में है, युवा अवस्था में है, ऐसे ही अवस्था, फिर उम्र, फिर जीवन काल और जिंदगी, ये है आयु के पर्यायवाची। बोलो मेरे साथ, अवस्था, उम्र, जीवन काल और जिंदगी। ठीक है बेटा, रहेगा ना याद? ध्यान लगा के देखते रहो और इनको याद रखना, हाँ, भूलना मत, ठीक है। ओके, आयु हो गया। इसके बाद है आम। आम खाते हो ना आप? आम बहुत पसंद होगा ना गर्मियों के, गर्मी के मौसम में आपको मिलता है ना आम, ठीक है। तो आम क्या है बेटा? रसाल। आम को क्या बोलेंगे? रसाल। फलराज, फलों का राजा, देख लो, रसाल, रस हो जिसमें ज्यादा, फलराज, आम्र और पिक बंधु। आम और पिक बंधु, आम्र, रसाल, रसराज नहीं फलराज और पिक बंधु, ये हो गए आम के पर्यायवाची। हाँ, आम के पर्यायवाची। इसके बाद है इंद्र। इंद्र का, इंद्र देवता होते हैं ना जो बारिश कराते हैं, ऐसा कहते हैं, ठीक है। इंद्र, इंद्र के पर्यायवाची हैं पुरंदर, सुरपति, देवराज, देवताओं के राजा, ठीक है, देवताओं के राजा, देवेश, हाँ, और उसके बाद है सुरेश, ठीक है बेटा। पुरंदर, सुरपति, देवराज, देवेश और सुरेश, ये हो गए आपके इंद्र के पर्यायवाची। देख लो अच्छे से, देख लो, नोट डाउन कर लो कि आप भूलो ना। हम्म, इसके बाद है इल्जाम। हाँ, वो मुझ पर इल्जाम लगा रहा है। आप कहोगे सर मेरा दोस्त मुझ पर इल्जाम लगा रहा है कि मैं उसको, अ, मैं इसको कॉपी नहीं दिया हूँ या मैं इसका पेन लिया हूँ सर, तो वो मुझे इल्ज़ाम लग रहा है। मैं इसका कलम लिया हूँ तो वो मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहा है कि मेरी कल, मेरा कलम वो इसने चोरी किया है। हाँ, इल्ज़ाम, इल्ज़ाम का अर्थ क्या है बेटा? इल्ज़ाम का पर्यायवाची आरोप। सर वो मेरे ऊपर आरोप लगा रहा है, सर मेरे ऊपर वो आरोप लगा रहा है। हम्म, उसके बाद है लांछन। लांछन मतलब सर वो मेरे ऊपर लांछन लगा रहा है, लांछन, ठीक है, लांछन। उसके बाद है दोषारोपण। सर वो मेरे ऊपर दोषारोपण कर रहा है कि मैंने उसका कलम लिया है।
हम्म सर मेरे ऊपर वो दोषारोपण कर रहा है। उसके बाद फिर क्या कहोगे? अभियोग, अभियोग करना, अभियोग लगाना। तो ये भी होंगे इल्जाम के पर्यायवाची। समझ रहे हो? आराम से देखना है बेटा, धीरे धीरे देखते जाओ, नोट डाउन करते जाओ। हम्म तो इल्जाम के पर्यायवाची क्या है? आरोप, लांछन, फिर दोषारोपण और अभियोग, ये हो गए पर्यायवाची इनके। हम्म उसके बाद ईर्ष्या, सर वो मुझसे ईर्ष्या करता है। हम्म ईर्ष्या मतलब जलन करता है सर, देख लो यहाँ आया है जलन। हाँ सर वो मुझसे ईर्ष्या करता है, सर मुझसे जलन करता है। तो ईर्ष्या का पर्यायवाची स्पर्धाम, ठीक है, स्पर्धाम, डाह, जलन और कुढ़न। सर मुझसे ईर्ष्या करता है वो। होता है ना किसी चीज़ को देख के कि यार ये ऐसे कर रहा है, यार आ, ये बहुत शक्तिशाली है, हाँ ये उसके धन पे, उसकी बुद्धि पे, या किसी भी चीज़ को लेकर उससे मतलब भेदभाव करना कि यार इसके पास है मेरे पास नहीं है करके, ये ईर्ष्या हो जाती है, दूसरों से जलन हो जाती है। हाँ तो क्या है ईर्ष्या का? स्पर्धाम, डाह, जलन और कुढ़न, यह है ईर्ष्या के पर्यायवाची। उसके बाद उत्पत्ति, उत्पत्ति मतलब उद्भव, किसी चीज क्या है, इसकी उत्पत्ति कब हुई है। हम्म तो इसका पर्यायवाची है उद्भव, इसका उद्भव कब हुआ है। हम्म उसके बाद जन्म कब हुआ है, इसका जनन कब हुआ है। तो बेटा ये हो जाएंगे उत्पत्ति के पर्यायवाची, उत्पत्ति। हाँ उसके बाद है उचित। सर आप उचित बोल रहे हो, कह रहे हो, या सर ये उचित है। हम्म उचित, तो उचित का क्या है? ठीक है सर, सर यह ठीक है, सर यह उचित है, सर यह ठीक है। फिर इसको बोलोगे सर यह मुनासिब है, सर यह मुनासिब है। उसके बाद क्या बोलोगे? सर यह वाजिब है, सर यह वाजिब है, सर यह उचित है, सर यह ठीक है, सर यह मुनासिब है, मैं जो कर रहा हूं सर यह ठीक है। हम्म सर मैं जो कर रहा हूं वो मुनासिब है। उसके बाद कहोगे सर वाजिब है, समुचित है। ये हो जाएंगे आपके उचित के पर्यायवाची। हम्म कोई बात आप मुझसे कहे कि सर आ, ऐसे ऐसे था, ऐसे हुआ, तो मैं बोला उचित है बेटा, ठीक है, हाँ उचित है। ये हो जाएंगे आपके उचित के पर्यायवाची। इसके बाद है बेटा उपवन। उपवन मीन्स बाग, बागीचा, वाटिका। हम्म बाग, बागीचा, वाटिका, उद्यान। बाग, बागीचा, वाटिका और उद्यान, ये हो जाएंगे आपके उपवन के पर्यायवाची। बागीचे को उपवन बोलेंगे, हाँ वन, उपवन। फिर है उपहास, किसी का उपहास कर रहे हो आप, उपहास कर रहे हो, तो उपहास मीन्स किसी का, किसी से मजाक कर रहे हो या किसी का मजाक बना रहे हो, किसी का उपहास कर रहे हो, मतलब किसी का मजाक बना रहे हो। तो उपहास का मतलब क्या है? परिहास करना और मजाक उड़ाना या खिल्ली उखाड़ना, ठीक है।
ऐसे करके ये हो जाएगा आपका उपहास का पर्यायवाची। हाँ, उपहास का पर्यायवाची। ठीक है बेटा। उदाहरण, सर इसका उदाहरण मैं दे सकता हूँ। आप बोलोगे कि अब बेटा, मैं बोलूँगा बेटा आप बताओ सबसे बड़ा जानवर का उदाहरण दो, तो आप बोलोगे सर इसका उदाहरण मैं दे सकता हूँ। उदाहरण का क्या होगा? मिसाल। सर इसका मिसाल मैं दे सकता हूँ, इसका नज़ीर मैं दे सकता हूँ, इसका नमूना मैं दे सकता हूँ। ठीक है, हाँ, नमूना, फिर क्या है? नज़ीर, मिसाल, ये सब हैं उदाहरण के पर्यायवाची। क्या है बेटा? उदाहरण के पर्यायवाची। देख रहे हो ना आपके पास कितने सारे शब्द हो जाएंगे बेटा, ये सोचो कितने सारे शब्द हो जाएंगे। इनको याद करोगे तो आप बोलोगे ये नमूना तो मैं देख चुका हूँ, हम्म, ये उदाहरण तो मैं देख चुका हूँ। तो आप ऐसे बोलोगे तो कितना आपकी बात, माने आपके बात करने की शैली में, आपके बात करने की शैली में कितना समझ लो प्रभाव आने लगेगा, प्रभावशाली व्यक्ति हो जाओगे आप अगर इतने सारे शब्द आप याद करोगे। और परीक्षा के दृष्टि से तो ये महत्वपूर्ण है ही, हाँ, इनको याद जरूर करना बेटा। ठीक है, आगे है ओजस्वी। ओजस्वी का मतलब बलवान, हाँ, तेजस्वी, शक्तिमान और बलशाली। हाँ, ये है ओजस्वी के पर्यायवाची। बलशाली है सर, सर वो ओजस्वी है तो इसका मतलब है वो बलशाली है, तेजस्वी है। हाँ, बहुत तेजस्वी लोग हैं। हाँ, उसके बाद है आप कहोगे कि ये लोग बहुत तेजस्वी हैं। उसके बाद फिर क्या कहोगे? ये लोग बहुत शक्तिमान हैं, हमारे क्लास में बहुत तेजस्वी लोग हैं। हम्म, ऐसे करके। अनुपम, अनुपम का मतलब क्या होता है बेटा? अनोखा, अनूठा, अपूर्व, अद्भुत, अद्वितीय, अतुल। सर ये अनोखा है, सर ये जो बिल्डिंग बनी है ना अनोखी है सर। हम्म, तो इसका क्या है? अनूठा, अपूर्व, अद्भुत, मतलब अपूर्व, उसके बाद अद्भुत, सर ये अद्भुत है, फिर अद्वितीय है, इसके जैसा कोई नहीं, अतुल है, हम्म, इसकी तुलना नहीं हो सकती। फिर बेटा है कपड़ा, कपड़ा पहनते हैं ना हम, कपड़ा को क्या बोलते हैं? अंबर। अंबर के बाद पट, अंबर, पट, फिर बेटा पोशाक, लिबास, परिधान। देख रहे हो, ये भी सुनो ना, पोशाक, इनकी पोशाक देखो। फिर लिबास, हाँ लिबास देखो इनकी। उसके बाद परिधान, क्या परिधान पहन के आए हो, चीर, और उसके बाद वस्त्र। ठीक है, ये है कपड़ा के पर्यायवाची। हम्म, कपड़ा शब्द के पर्यायवाची हैं अंबर, पट, पोशाक, लिबास, परिधान, चीर और वस्त्र। हम्म, जितना याद हो पाए बेटा याद करने की कोशिश जरूर करना। उसके बाद है कमल, हाँ कमल का फूल, ठीक है, कमल, कमल का पर्यायवाची है बेटा जलज, पंकज, अंबुज, सरोज, सतदल, नीरज, अरविंद। देख रहे हो ज ज ज कितना है। अब ज ज वाला देख लो, जलज, पंकज, अंबुज, सरोज, ठीक है, और नीरज, ये ज वाले तो याद ही कर लेना। हाँ, उसके बाद है सतदल और अरविंद। नाम जो भी है नाम तो याद ही कर लेना। अरविंद का मतलब होता है क्या होता है बेटा? अरविंद का मतलब कमल होता है। हाँ ठीक है, नाम भी याद कर लेना। फिर कर, हाँ कर का मतलब है हाथ, हस्त, बाहु और भुज। हाथ, हस्त, हाथ कोई हस्त, बाहु और भुज, बाहु भुज, ये हो जाएंगे आपके बेटा कर के पर्यायवाची। इसके बाद है किनारा। नदी का किनारा होता है ना बेटा, वही किनारा। किनारा का पर्यायवाची क्या है? तट, कूल। क्या है बेटा? तट, फिर है कूल, हम्म, फिर तीर और पुलिन। तट, कूल, तीर और पुलिन, ये है किनारा के पर्यायवाची। फिर कंठ, कंठ, कंठ कहते हैं ना गले को, कंठ, हाँ गले का ये भाग कंठ बोलते हैं। तो इनका इसका क्या है? कंठ का गला, सिरोधरा, ये सिर का धरा, सिर को धरने के लिए सिरोधरा, और गर्दन, गर्दन भी बोलते हैं इसको, गर्दन। कंठ का क्या होगा? गला, सिरोधरा और गर्दन। ठीक है, याद रहेगा। ठीक है। कृतज्ञ, कृतज्ञ मीन्स क्या होगा? ऋणी, मैं आपका ऋणी हूँ, मैं आपका कृतज्ञ हूँ। ऋणी मतलब आप मेरे ऊपर कुछ उपकार कर दियो, मैं आपका ऋणी हूँ, हम्म, या आप मुझे पैसे दियो, मैं आपका ऋणी हूँ। हम्म, उसके बाद आभारी, मैं आपका आभारी हूँ। हम्म, देख लेना, ऋणी, आभारी, आभारी के बाद अनुग्रहित और उसके बाद उपकृत। ठीक है, ये याद रखना, ये सारे शब्द हैं बेटा, इनको देखना, याद रखना और अच्छे से तैयारी करना बेटा कि एग्ज़ाम आपका आ रहा है, नज़दीक है। हम्म, तो तैयारी करोगे, जितने अच्छे से देखोगे, नोट डाउन करोगे तो एग्ज़ाम में अच्छे से अच्छा आप परफॉर्म करोगे। हम्म, ठीक है, आज के लिए इतना ही रखते हैं बेटा। अच्छे से तैयारी करना, मन लगा के तैयारी करना। हाँ ठीक है बेटा, बाय।